राजस्तान राज्य विदिक सेवा प्राधिकरंग चैपुर के निदिशा अनुसार तालुका विदिक सेवा समिती खंडार में राश्य लोक अदालत का आयोजन 12 जन्वरी को किया जाएगा इस राश्य लोक अदालत को लेकर गुरवार को बैठक का आयोजन तालुका विदिक सेवा द्वारा किया गया जिसमें बैंक, वीमा और विद्दे संस्थाओं के प्रतिनिधियों को अधिक सेथिक प्रकरणों को रखने के लिए प्रेरिद किया गया साथी तालुका विदिक सेवासमीति के अध्यक्षन एपक्षकारण के मद्य आपसी राजी नामा लोकादालत के फावना से करवाने के लिए प्रेरिद किया जाएगा राजस्ताम राज्य विदिक शिवाप रादिकरम के निद्देशा नुसार आजम जिला विदिक शिवाप रादिकरम के परिसर में ये मेडिया जन के साथ चर्चा कर रहे हैं कि जो आगामी रास्टे लोक अदालत है 12 जनौरी 2018 को उसमें अधिक अधिक केसेज को किस प्रकार से हमें रैफर करना है किस प्रकार से उन केसेज को आइडिन्टिफाई करना है और किस तरह से हम मैक्जिमम केसेज को मैक्जिमम केसेज को लोक अदालत के माद्देम से राजी नामा के माद्देम से निप्टा सकते हैं इसी दिसा में चूंकि आम जन तक हमरे देश में गरीबी हम ऐसिक शाप बड़े पहमन पर व्यापत है आम जन को कानून की जानकारिया नहीं होती है इसलिए हम सब तक ये बात पहुंचा सकें कि जो नालसा रालसा और केंडर और राज्य सरकार की जितनी जन करल्यान करी स्कीम से हैं उनका फाइदा आम जन तक कैसे पहुंचा जा सकता है साथ ही उन गरीबे उन पात्र व्यक्तियों को चीनित करना जो इस सुविदा के हगदार है इसके बारे में राश्टर लोक अदालत जो आगामी 12 जनुवरी 2008 को आईजित की जानी है उसमें आम जन को यह बात समझ जाने के लिए निविदन किया जाना है कि यदि हम लोक अदालत के माद्यम से राजी नामा के माद्यम से किसी मामले को निटाते हैं तो उससे हमारा समय बचता है धन बचता है और हमारे जो आपसी विवाद है वो एक समझोता से एक आपसी बातशीत के माद्यम से सुलच जा होता है कटुता बढ़ती है समाज में तो उन सब को देखते वे वेकल्पिक विवाद जो लोक अदालत एक ससक्त माद्दे में इसका हमें विसेश रूप से फाइदा लेना चाहिए और मैं सब पक्षकाराओं सब अदिवक्ता गन्से अपील करना चाहूँगा कि ज्यादा से ज्यादा लोक अदालत जो आगामी 12 जनौरी 18 को आयोजीत की जा रही है उसमें सामोई भाग लेकर और ज्यादा से ज्यादा केसेज को आप सी वारता के माद्दिम से आप सी समझाईश के माद्दिम से सुल जाएं ताकि समय के बचतो धन के बचतो और हमारे रिष्टे जो हैं बहुत अच्छे बने रह सके इसमें बैंकिंग समंदी बीमा समंदी बिजली समंदी पानी समंदी और जन सुविदा समंदी आप सी पडोशिय के मैटर, recovery के मैटर, किसी भी प्रकार के धन्समंदी मैटर और ऐसे विवाद जिन में राजी नमा किया जा सकता है, वो सब विवाद हम चिन्नित करके 12 जनवरी को लोक अदालत में रख रहे हैं और इसको अधिक-अधिक सफल बनाने का प्रियास कर रहे हैं, इसके तरिक्त हम 6 जनवरी को एक रूपनगड में, मेगा-विदिक-चेतना-शिविर हमारे माननी कारी-कारी अधियत जो हाई-कोट के वरिष्ट तम नहायदीष महहदा होता हैं, वो पदा रहेंगे, और जो हमारे निरक्षन नहायदीपती महहदा होता हैं, वो भी पदा रहेंगे, माननी और उसके माद्यम से हम मैक्जिमम लोगों को चीनित करके जैसे क्रिसी सम्मंदी के कीट नाशक दवाईयां का करण आदी विद्रित करते हैं राशन कार्ड सम्मंदी जो हैं विद्रित करते हैं स्वच्छता से सम्मंदी टोइलेट के लिए 12,000 रिपर का चेक वो पात्री विक्तियों को दिया जाता है और जितनी भी जनकल लांकर यूजना है जिसमें ट्राइसाइकल दिया जाना है विद्वा पैंसन दिया जाना है पुलिस प्रसासन सब का सबकी सामुई सहिवागीता से होता है और उसमें जो विसेश रोल रहता है वो मीडिया का रहता है जो कानून जिसके बारे में ये कहा जाता है कि जटिल परक्रिया है वो आम जन तक एक सरल परक्रिया से सरल तरीके से कैसे उसका लाद दिया जा रहा है ये बताने के लिए एक ससक्त माध्यम हमारा मेडिया है स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के लिए यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक वर शेयर करें